आज हम बनाएंगे आलू की लच्छेदार नमकीन भुजिया। दो आलू ले लिए हैं मीडियम साइज़ के, उनको कद्दूकस कर लेंगे और एक पानी में डालते रहेंगे ताकि आलूओं का रंग जो है वो काला ना पड़े। इसी तरह सारे आलूओं को हमने पहले कद्दूकस कर लिया है और इसको हम चार पांच पानी से अच्छी तरह धो लेंगे ताकि इसमें जितना भी सारा मांड या स्टार्च है वो सारा निकल जाए। हमने इसको चार पांच पानी से बदल के धो लिया है, पानी बिल्कुल साफ़ हो गया है। इन लच्छों को हम अलग से निकाल लेंगे जाली पर और जो बाकी का पानी है उसको हम अलग रख देंगे। और इन लच्छों को हमने किचन टॉवल पे फैला देना है और कॉटन का कपड़ा हम लेंगे इसके लिए किसी के भी, और इसको हल्का सा पहले हाथ से हल्का हल्का हाथों से दबा देंगे ताकि इनका पानी थोड़ा सा सोख हो जाए। और उसके बाद इसको पंखे की हवा में सुखा देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। इन सभी आलूओं की ऊपरी लेयर अच्छी तरह सूख गई है। उधर मीडियम हमने ऑयल गरम कर लिया है मीडियम फ्लेम पे, उसमें डाल दिए हैं आलू और इनमें पानी अभी जो है बबल उठने लगेंगे तेल में और तब तो हमें इसको छेड़ना नहीं है। जैसे जैसे बबल धीरे धीरे ख़त्म होने लगेंगे और अब हम इनको थोड़ा सा चला लेंगे, थोड़ा सा हम इसको उलट पुलट लेते हैं तो ये जो हमारे अच्छे हैं आलू के लच्छे हैं जो वो अच्छी तरह से सीख जाएंगे और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे ये। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा हल्का सा इनको ब्राउन रखना है तो आप हल्का सा रख सकते हैं, नहीं तो इनको अगर इस स्टेज पे निकालना सक चाहते हैं तो इस स्टेज पे भी निकाल सकते हैं। तो इन आलूओं को हम चेक कर लेते हैं, एकदम जल्दी ही ये एकदम क्रिस्पी हो जाते हैं। इसी तरह हम इन सारे आलूओं को तल लेंगे और इन लच्छों को पहले मैं एक जाली पे निकाल रही हूँ, जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा, या किसी नैपकिन पे निकाल लेंगे। साथ ही इसी गर्म ऑयल में फ्राई कर दिए कुछ मूंगफली के दाने, थोड़े बादाम के साथ थोड़ी सी किशमिश भी फ्राई कर ली हैं और कड़ी पत्ते भी फ्राई कर दिए हैं। इनसे इनका टेस्ट बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये जो भुजिया है ये बाज़ार की भुजिया से बिल्कुल भी कम नहीं है, बल्कि उससे भी स्वाद ही बनती है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे अपनी पसंद के हिसाब से थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे हल्की सी। इसके साथ ही इसको और चटपटा बनाने के लिए डाल देंगे चाट मसाला और इन सभी मसालों को अच्छी तरह से namkeen को चला के मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले सारी namkeen में अच्छी तरह से मिल जाए। एक बार हम चेक भी कर लेंगे कि हमारी ये आलू की भुजिया या aloo nankeen कैसे बनी है। तो लीजिए, ये एकदम क्रिस्पी बनके तैयार हुई है। इसको हम अच्छी तरह चला लेंगे और इसको स्टोर करके रख लेंगे। अगर आप एक बार बना के रख लेते हैं तो इसको दस पंद्रह दिन तक आप आराम से किसी एयर टाइट जार में बन के भी इसको खा सकते हैं। तो आप ही बनाइए और स्वाद लीजिए इस चटपटी namkeen का। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।